Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY and Unacademy. हुआ क्या कि इस बार जब GATE 2023 हुआ उससे अराउंड वन मंथ पहले काफ़ी स्टूडेंट्स का मेरे पास मैसेज आ रहा था कि सर हम लोग का सिलेबस तो बढ़िया चल रहा है, कंप्लीट भी हो रहा है, मगर कुछ सब्जेक्ट कंप्लीटली छूट गए हैं, जैसे कि मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन। हमने मशीन्स पूरा पढ़ लिया है, पावर सिस्टम पूरा पढ़ लिया है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पूरा पढ़ लिया, मगर मेजरमेंट पूरा ही छूट गया है, बिल्कुल हमने एक भी चीज़ नहीं पढ़ी। क्या मैं सर इस सब्जेक्ट को पूरी तरीके से छोड़ के चले आऊँ? मैंने तब भी, भी कहा था कि ये है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आप सिलेबस नहीं छोड़ सकते हैं, आपको कोशिश करना है सिलेबस पूरे से पूरा करने की। मगर अगर कोई सब्जेक्ट अगर आपका पूरा कंप्लीटली छूट रहा है तो आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं कि इसमें मैं कौन-कौन से सब टॉपिक्स पढ़ लूँ। जैसे मेजरमेंट के लिए जब स्टूडेंट ने मेरे से पूछा था तो मैंने कहा था कुछ दो तीन जो इंपॉर्टेंट सब टॉपिक है वो आप ज़रूर पढ़ के जाइए, जैसे कि indicating instrument, watt meter, electrodynamometer, watt meter, three phase power measurement, ठीक है। तो ये टॉपिक आपको छोड़ने नहीं थे और ऐसा ही हुआ इस बार भी। जब GATE का पेपर आया तो सबने कहा कि बहुत टफ पेपर था Electrical का, बट उसमें मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन से एक क्वेश्चन आया और वो इजी क्वेश्चन था और वो वाट मीटर से ही था। ऐसे ही हर सब्जेक्ट का जो भी आपका मेंटर होगा वो आपको सही तरीके से गाइड कर सकता है, आपको बता सकता है। अगर आपको लगता है कि किसी टॉपिक, जैसे मशीन्स में भी ऐसा होता है कि कई स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं कि सर डीसी कर लिया, ट्रांसफर कर लिया, इंडक्शन कर लिया, सिंक्रोनस पूरी तरीके से छूट रहा है, तो उसमें हम उन्हें बताते हैं कि आप कुछ इंपॉर्टेंट सब टॉपिक तो करके ही जाओ। प्रोबेबिलिटी 50% हो जाती है, मगर 50% प्रोबेबिलिटी भी काफ़ी होती है जब कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की हम बात करते हैं। तो पूरा सब्जेक्ट, कभी भी पूरा सब्जेक्ट आप मत छोड़ो, सिलेबस को पूरा करने की कोशिश करो। अगर कोई छूटता है तो अपने मेंटर से आप पूछिए कि मेरे को कौन से सब टॉपिक करके ही जाना चाहिए, ठीक है। तो इस टाइप से आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आपको हेल्प मिल सकती है। आप सब्जेक्ट स्किप कर दोगे तो आप काफ़ी पीछे रह जाओगे। जैसे यहाँ पे देखिए, अब ये क्वेश्चन हम देख रहे हैं, मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन का एक क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है a three phase star connected balance load is supplied from a three phase 400 volt balance source with a phase sequence of R Y B as shown in the figure. If the watt meter reading is minus 400 watt and the line current is I R equal to 2 ampere, then the power factor of the load per phase is. Simple सा है, जब भी इलेक्ट्रोडायनामोमीटर का क्वेश्चन आता है तो आपको दो चीजें देखनी है। जब हम पावर मेजरमेंट की बात करते हैं तो पीसी इक्वल टू होता क्या है? पीसी इक्वल टू होता है VPC ICC cos of angle between VPC and ICC. That means voltage across the pressure coil, current through the current coil and cos of angle between voltage across the pressure coil and current through the current coil. तो इसमें आपको थोड़ा सा इलेक्ट्रोडायनामोमीटर के बारे में एक अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, साथ ही साथ थ्री फेज, थ्री फेज सिस्टम का थोड़ा आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। और GATE का तो हमेशा इंटरेस्ट रहता है, Electrical के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमेशा GATE का इंटरेस्ट रहता है कि थ्री फेज में जाएं।
चाहे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में रेक्टिफायर हो गया, इन्वर्टर हो गया, पावर सिस्टम में थ्री फेज सिस्टम हो गया, या ट्रांसफार्मर की थ्री फेज ट्रांसफार्मर की बात करें तो यहाँ पे हमेशा GATE का इंटरेस्ट ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, इसीलिए हम कहते हैं जब मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन भी बोलता है तो वो काफ़ी बार इलेक्ट्रोडायनामीटर को थ्री वे सिस्टम में ले जाके आपसे क्वेश्चन पूछता है। तो यहाँ पे भी उन्होंने वैसे ही किया है। यहाँ पे देखो लाइन टू लाइन वोल्टेज हमें दिया हुआ है 400 वोल्ट, ठीक है। सबसे पहले हम गिवन देख लें, हमें गिवन क्या क्या लिखा है। हमें दिया हुआ है 400 वोल्ट, हम लाइन वोल्टेज दे रहे हैं, मतलब लाइन वोल्टेज हमें गिवन है, लाइन वोल्टेज इक्वल टू 400 वोल्ट। साथ ही साथ वो बता रहे हैं कि जो I R current है वो आपका 2 एम्पियर, जो वाट मीटर है उसकी रीडिंग जो आ रही है वो आ रही है माइनस फोर हंड्रेड। कितनी आ रही है? माइनस फोर हंड्रेड वॉट, ठीक है, बढ़िया। Now the line current is this and the power factor. वो पूछ रहे हैं कि भाई लोड पावर फैक्टर क्या होगा। तो आपका जो सिंपल मेथड होता है वो ये होता है, आपको देखना है कि प्रेशर कॉइल और करंट कॉइल कहाँ लगी हुई है। हालांकि ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है तो स्टूडेंट्स ने करेक्टली नहीं बताया, हो सकता है वहां पे ऐसा बताया गया होगा कि ये जो प्रेशर कॉइल है वो ये वाली होगी जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं, थिन होता है। वहीं अगर मैं करंट कॉइल की बात करूं तो जो करंट कॉइल होता है उसकी थिकनेस ज़्यादा होती है और नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं। तो जब आप इलेक्ट्रोडायनामीटर वाट मीटर के बारे में पढ़ते हैं तो आपको सारा डिस्क्रिप्शन इसमें मिलता है। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि जो करंट है, करंट कॉइल से जो करंट है वो I R के बराबर है। तो हमें यहाँ पे तो कोई दिक्कत हुई नहीं कि आईसीसी की बात करें तो that is equal to I R, that is equal to 2 ampere. But अगर मैं बात करूं प्रेशर कॉइल की, तो प्रेशर कॉइल लगा हुआ है वाई और बी के बीच में, तो वीपीसी इक्वल टू हम बोल सकते हैं वीपीसी इक्वल टू VYB, यही होगा। VPC equal to what, V Y और बी, वाई और बी के बीच का वोल्टेज, ठीक है। हमें ये चीज अभी पता नहीं, मैग्नीट्यूड तो पता है बट फेज की भी बात आएगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो सबसे पहले हमें इसमें फेजर डायग्राम में एक अच्छा स्ट्रॉन्ग होल्ड होना जरूरी है। मान लीजिए यहाँ पे हमें तीन फेज सीक्वेंस दिए हुए हैं। फेज वोल्टेज की अगर हम बात करें, फेज वोल्टेज दिया आर वाई बी, तो अगर हम फेज वोल्टेज की बात करें तो ये हो जाएगा that is V R, V R, V Y and V B, यही होगा आर वाई बी, ठीक है। अगर हम लाइन करंट की बात करें that is V Y B, V Y B क्या होगा, V Y B that is equal to V Y minus V B हम बोल सकते हैं, और we can say that V Y plus minus V B बोल सकते हैं। अगर वी बी यहां पे है तो माइनस वी बी कहां होगा, इसके जस्ट फेज अपोजिशन में, मतलब यहां कहीं, ठीक है। तो वी बी यहां पे है तो 180 डिग्री, 180 डिग्री, 180 डिग्री यहां कहीं आ रहा है, ये देखो ये एंगल आ गया, ये आ गया आपका माइनस वी बी, ये आ गया माइनस वी बी। हमें निकालना है वी वाई माइनस वी बी, मतलब दोनों का रिजल्टेंट, मतलब इन दोनों का रिजल्टेंट। अगर इन दोनों के रिजल्टेंट की बात करें वो यहां कहीं आ जाएगा, ये आ गया आपका V Y B, V Y B, ठीक है। अब हमें पता है ये होता है 120 डिग्री, 120 डिग्री, ठीक है। अगर ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो ये हो जाएगा 60 डिग्री, ये हो जाएगा 60 डिग्री, और ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो ये हो जाएगा 30 डिग्री, तो 30 और 60 that is equal to 90 degree, तो ये एंगल आ रहा है आपका 90 डिग्री। दैट मीन्स मैं डायरेक्टली अगर इसमें लिखूं, सारी चीजों को हटा दें अपन, यहाँ पे सिर्फ 90 डिग्री देख लें, तो ये है आपका 90 डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया V Y B, V R को यहाँ पे लैग कर रहा है। अब बात आती है I R की कि I R कहाँ पे है। अब I R दो जगह हो सकता है। अगर मैं बात करूं lagging power factor, that means अगर हम मान लें कि if power factor is lagging, दो पॉसिबिलिटी है, क्वेश्चन में नहीं बताया गया है कि लैगिंग है या लीडिंग है, बल्कि पूछा गया है कि लैगिंग लीडिंग आपको बताना है, तो या तो लैगिंग होगा या फिर लीडिंग होगा, ठीक है। अगर लैगिंग पावर फैक्टर होता है तो सारे जो I R, I Y, I B है सारे लैग करेंगे। हालाँकि हमें सिर्फ I R से मतलब है, तो I R कहां लाई करेगा, यहां कहीं लाई करेगा। I R कितने से लैग कर रहा है, मान लो थीटा से लैग कर रहा है, ठीक है। अगर लैगिंग होगा, पावर फैक्टर लैगिंग, तो मान लो I R है वो we are को लैग करेगा बाय थीटा। अगर ये लीडिंग होता, if power factor is leading, अगर पावर फैक्टर लीडिंग होगा तो I R क्या करेगा, इसको लीड करेगा बाय थीटा। कितने से लीड करेगा, बाय थीटा। मतलब या तो लैगिंग होगा या लीडिंग होगा। अब बात आती है वीपीसी की। VPC that is VC PC, जो वाट मीटर का आपका रीडिंग है, पीसी की अगर हम बात करें तो that is equal to VPC. VPC is what, VYB, VYB into IR cos of angle between VPC and ICC, that is VYB and IR। अब अगर हम VYB की बात करें वो तो यहां पे, अगर मैं लैगिंग लेता हूं, अगर मैं लैगिंग लेता हूं, अगर मैं लैगिंग लूंगा तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ये देखो ये एंगल किसके किसके बीच में, VYB और IR के बीच में। अगर मैं लैगिंग लेता हूं, कॉपी पेस्ट, अगर मैं लैगिंग लेता हूं तो मुझे देखना होगा इन दोनों के बीच में एंगल क्या है, VYB और IR, इन दोनों के बीच में, क्योंकि लैगिंग ले रहे हैं तो यही होगा IR। इसके बीच में अगर मैं एंगल देखूं तो ये एंगल कितना आएगा, ये आएगा दैट इज 90 माइनस थीटा, तो ये हो जाएगा दैट इज 90 माइनस थीटा। वहीं अगर मैं पावर फैक्टर लीडिंग लेता हूं, पावर फैक्टर लीडिंग, अगर हम पावर फैक्टर लीडिंग लेते हैं मतलब ये वाला, तो IR और VYB के बीच में एंगल कितना हो जाएगा, दैट इज 90 प्लस थीटा।
मतलब एक में आ रहा है कॉस 90 माइनस थीटा और एक में आ रहा है cos 90 plus theta. But question में हमें एक चीज बताई गई है, क्या बताया गया है क्वेश्चन में? बताया गया है जो हमारी वाट मीटर रीडिंग है वो है minus four hundred. Minus cos minus कब होगा? कॉस माइनस तब होगा, देखो कॉस 90 माइनस थीटा तो हमेशा पॉजिटिव होगा, कॉस 90 प्लस थीटा ही आपका नेगेटिव होगा। इसका मतलब ये लीडिंग पावर फैक्टर ही है, लैगिंग पावर फैक्टर नहीं है। अगर ये लीडिंग पावर फैक्टर ही है तो ये लैगिंग वाला ऑप्शन तो गया। अब बचा 0.5 लीडिंग या 0.866 लीडिंग। चलिए देख लेते हैं ये भी सिंपल। अब हम यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे, वैल्यूज हो जाएगी minus four hundred equal to VPC four hundred line voltage into I R two ampere cos of 90 plus theta. यहां से हम थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं, देखें कितनी वैल्यू आ रही है थीटा की। तो ये हो जाएगा that is minus four hundred divide by four hundred divide by two cos inverse of this minus 90 that is equal to 30 degree. और अगर हम कॉस 30 डिग्री की बात करें तो हो जाएगा 0.866 लीडिंग। इस तरीके से हम पावर फैक्टर को निकाल सकते हैं। तो ये आ गया हमारा answer that is 0.866 leading, that is C is the correct option. इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आप देखिए, अगर आपको इलेक्ट्रोडायनोमीटर के बारे में एक बेसिक नॉलेज पता हो, थ्री फेज सिस्टम पता हो, तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से वेरी करे GATE, आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आप जब भी मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंटेशन पढ़े तो उसको हल्के में ना लें। आप बोले अरे ये फॉर्मूला इसको रट लेते हैं, प्रेशर कॉइल इंडक्टेंस का एरर रट लेते हैं, नहीं, आप उसके कॉन्सेप्ट पे जरूर जाएं, क्योंकि जब भी वाट मीटर की बात आती है तो जो GATE है वो इसी तरीके से क्वेश्चन फ्रेम करता है कि थ्री फेज सिस्टम लगा दिया, प्रेशर कॉइल कहीं लगा दी, करंट कॉइल कहीं लगा दिया और आपसे पावर मेजरमेंट पूछ लिया, या पावर मेजरमेंट दे दिया, पावर फैक्टर पूछ लिया। ऐसा कई बार GATE ने किया है। तो ये one of the most important sub topic है। ऐसे ही हर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अलग-अलग जो टॉपिक्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, चाहे वो सिंक्रोनस हो, डीसी हो, ट्रांसफर हो, मशीन्स हो, पूरा पावर सिस्टम हो। तो अगर आपका मेंटर सही होगा, आपका मेंटर के साथ सही रिलेशन, आप उसकी बात पूरी सुनते हैं, तो यहाँ पे कभी भी गलती नहीं होगी। Thank you so much.